तो नमस्कार दोस्तों, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए लेकर आ चुका हूँ। यहाँ पर अमेजॉन की तरफ से अप्लाइड साइंटिस्ट internship को लॉन्च किया गया है, जो सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट के लिए यहाँ पर होने वाली है। आप देख सकते हैं कंपनी की वेबसाइट में भी साफ साफ मेंशन कर रखा है internship for student machine learning science. तो यहाँ पर अगर आप लोग मशीन लर्निंग, डीप लर्निंग या फिर data scientist के फील्ड में इंटरेस्ट रखते हैं तो बहुत बड़ी कंपनी के साथ आपको यहाँ पर internship करने का मौका मिल रहा है। यहाँ पर मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, दिए गए लिंक के थ्रू आप लोग यहाँ पर पूरी इंफॉर्मेशन इस internship के बारे में ले सकते हैं। फिलहाल हम लोग बात करने वाले हैं क्या क्या चीजें यहाँ पर आपको करनी होंगी, बेसिक क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, प्रीफर्ड क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, इसी के साथ आपको अप्लाई कैसे करना है। तो डिस्क्रिप्शन में आप जॉब समरी में देख सकते हैं internship के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई, जिसकी लोकेशन यहाँ पर बैंगलोर, हैदराबाद या फिर चेन्नई होने वाली है। बता दूं अगर आप कॉलेज स्टूडेंट हैं तो यहाँ पर उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दी गई, जिसे आप लोगों को यहाँ पर अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर जो सबसे जरूरी है बेसिक क्वालिफिकेशन की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं currently enrol in degree program bachelors और एमएस और PhD in electrical engineering, computer science, computer engineering, mathematics और related field specification in machine learning, NLP, ASR, deep learning, computer vision, data science और रिलेटेड फील्ड। मतलब अगर आप लोग इनमें से किसी भी फील्ड से बिलोंग करते हैं तो आप लोग यहाँ पर डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप लोग बैचलर के स्टूडेंट हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, या फिर किसी अदर फील्ड के यहाँ पर अगर आप स्टूडेंट हैं तो भी आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर strong working knowledge of programming languages such as C, C plus plus, Java और पाइथन। यहाँ पर आपको स्ट्रॉन्ग नॉलेज होनी चाहिए सी की, सी प्लस प्लस की, जावा की, पाइथन की। इसी के साथ प्रैक्टिकल मशीन लर्निंग एक्सपीरियंस भी आपको यहाँ पर थोड़ी बहुत होनी चाहिए। इसी के बारे में बात करने वाले यहाँ पर हम, मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले बताना चाहूंगा Infosys की तरफ से यहाँ पर कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियोस बनाया था जिसके अंदर आपको ये सारे कोर्सेज यहाँ पर बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड किए जा रहे हैं। बिल्कुल इमीडिएट लेवल के कोर्सेज होने वाले हैं, बिगनर लेवल के कोर्स होने वाले हैं और साथ ही साथ एडवांस लेवल के कोर्स होने वाले हैं। जो सारी चीजें यहाँ पर इंपॉर्टेंट अभी मुझे नजर आ रही है, तो एक बार जाकर के उस वीडियो को भी चेकआउट कीजिएगा ताकि उस कोर्सेज से आपको यहाँ पर कुछ यहाँ पर फायदे मिल सके, जिसके, जिससे आपके यहाँ पर सेलेक्ट होने के चांसेस काफी बढ़ जाएं। तो उस कोर्सेज को भी जाकर के चेकआउट कीजिएगा, मैंने लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है। अब बात करते हैं प्रीफर्ड क्वालिफिकेशन में यहाँ पर क्या-क्या मांग रहा, मांगा जा रहा है, बताया जा रहा है। Research experience related to machine learning, deep learning, NLP, computer vision, data science. अगर आपके पास यहाँ पर एक्सपीरियंस है machine learning, deep learning, NLP, computer vision, data science के बारे में आपको पता है तो आपको यहाँ पर थोड़ी सी प्रेफरेंस जरूर मिलने वाली है। बाकी सारी इन्फॉर्मेशन एक बार आप खुद से भी जाकर के देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो अब बात करते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है। तो आपको सिंपली अप्लाई now के बटन पर जाकर के क्लिक करना है। अदर रिजल्ट यहाँ पर एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा, जिसके अंदर आपको सबसे पहले यहाँ पर लॉग इन करनी होगी या फिर रजिस्ट्रेशन करनी होगी। तो आप लोग यहाँ पर क्रिएट वन में जाकर के अपने अकाउंट को बना सकते हैं या फिर आप लोग यहाँ पर लॉग इन विद गूगल भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर फिलहाल लॉग इन विद गूगल किया है, उसके बाद के प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ।
तो लॉगिन विद गूगल करने के बाद आप देखेंगे सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने रिज्यूमो को यहाँ पर अपडेट करना होगा। आप चाहे तो यहाँ पर लिंक्डइन के साथ भी अपने रिज्यूमे को शेयर कर सकते हैं, नहीं तो आप लोग यहाँ पर अपने रिज्यूमो को यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आता है, जिसके बारे में आपके आपसे आपकी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ली जाएगी। जो भी सारी इन्फॉर्मेशन आपको सही तरीके से यहाँ पर फिल करते जाना है। फिर एसएमएस नोटिफिकेशन होने वाला है, जिससे आपका नंबर यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जनरल क्वेश्चन आने वाले, कुछ क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछे जाएंगे जिससे आपको यहाँ पर अच्छे तरीके से आंसर कर रहा है। फिर वर्क हिस्ट्री एंड स्किल्स के बारे में आपसे यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, आपको अपने हिसाब से यहाँ पर सारी चीजें डाल देनी है, जैसे कि क्या क्या स्किल्स आपको पता है, अगर आपने कहीं काम किया है तो कितने ईयर का आपको एक्सपीरियंस है, अगर आपने कहीं काम नहीं किया तो आप लोग यहाँ पर एनए भी डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर एजुकेशन की अगर बात करें तो यहाँ पर एजुकेशन डिटेल्स के बारे में आपसे पूछा जाएगा। नॉर्मल सारी इन्फॉर्मेशन है, आपको अपने तरीके से देख करके एक बार सारे इन्फॉर्मेशन को यहाँ पर फिल कर देना है। फिर जॉब स्पेसिफिकेशन क्वेश्चंस पे यहाँ पर अगर आएंगे तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस आपको पूछा जाएगा, जिसे आप लोगों को अच्छे तरीके से पढ़कर यहाँ पर सारे डाटा को फिल करना है। उसके बाद वर्क एलिजिबिलिटी के बारे में पूछा जाएगा, एक्नॉलेजमेंट के बारे में पूछा जाएगा। उसी तरह सारी चीज़ों को फिल करने के बाद लास्ट में रिव्यू एंड सबमिट का ऑप्शन आएगा, जहां पर आपको अपने सारे डाटा को जो भी फॉर्म आपने फिलअप किया है उसे एक बार रिव्यू करके आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। तो कुछ इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर अमेजॉन की तरफ से जो internship निकलकर सामने आ रही है, साइंटिस्ट internship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सक्सेसफुली अप्लाई करने के बाद आपको एक यहाँ पर मेल भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा, लेकिन उसके बाद आपको बस वेट करना है। जैसे आप यहाँ पर सेलेक्ट होंगे आपको मेल के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन इस internship के बारे में प्रोवाइड कर दी जाएगी।